हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं Virendra Patel आप सभी लोगों का vidya परिवार में स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आपको डेली वीडियो मिल रहा होगा, मिल रहा है भी, ठीक है। और दूसरी चीज़ कि कमेंट के माध्यम से हमें भी अच्छा लगता है, आप लोग ऐसे ऐसे कमेंट करते हो, पढ़ के बड़ा अच्छा लगता है। और उसी कमेंट को पढ़कर एक अंदर से एनर्जी भी आती है और उस एनर्जी से आपके लिए डेली कुछ ना कुछ हम कर रहे हैं। तो जैसे आज का अपना टॉपिक है Various Agriculture Organisations, तो ये भी एक बड़ा अच्छा टॉपिक है। क्वेश्चन यहाँ से भी बनते हैं, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं Agriculture सेक्टर में जो काम कर रहे हैं, एक एक करके हम देखेंगे। लेकिन आज बस डिस्कस करेंगे कि जैसे जितनी Agriculture की फील्ड है उसकी अपेक्स बॉडी कौन सी है, उस ऑर्गेनाइजेशन की अपेक्स बॉडी कौन सी है। जैसे एक घर होता है, घर में पांच लोग होते हैं, तो भाई सबसे मेन आदमी कौन है, ठीक, उसके बाद कोई होता है, उसके भी बाद कोई होता है, सबसे छोटा भी कोई होता है, ठीक है, है तो पांचों सदस्य, लेकिन सबसे मेन कौन है? जैसे आपके घर, आपके घर में आपके पापा सबसे मेन है, है कि नहीं? वैसे जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है, हर फील्ड में, तो उसका सबसे बड़ा कौन है, सबसे बड़ा कौन है, इस पे आज डिस्कस करेंगे। चलिए एक एक करके देखते हैं। जैसे कि हम बात करेंगे क्या Agriculture Organisations की। ऑर्गेनाइजेशन इंडिया में तो बहुत सारे हैं, हर फील्ड में ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन हम आप Agriculture के हैं तो Agriculture सेक्टर में बात करेंगे। जैसे कि जो Agriculture की फील्ड है उसी से रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। अब आपके दिमाग में पहले ये आना चाहिए कि Agriculture के फील्ड कौन-कौन से हैं। तो चलिए देखते हैं, पहला फील्ड कौन सा है, रिसर्च का। जानते ही हो हमारे साइंटिस्ट लोग जो Agriculture यूनिवर्सिटी के यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हैं, ठीक है, केबीके के साइंटिस्ट लोग, वो लोग रिसर्च करते हैं कि नहीं, तो ये भी हमारा क्या है, एक फील्ड है। दूसरा क्या फील्ड है, एजुकेशन। बात समझे कि नहीं? एजुकेशन के फील्ड में भी कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है। और क्या है, Agriculture से रिलेटेड अगर आप मार्केटिंग कर रहे हैं, बात समझना, अगर Agriculture से रिलेटेड आप मार्केटिंग कर रहे हैं तो उस मार्केटिंग के भी कई ऑर्गेनाइजेशन होंगे, ठीक है। Agriculture के क्षेत्र में आपको ऑपरेटिव मार्केटिंग कर रहे हैं, ठीक है, कोऑपरेटिव मार्केटिंग मैं आपको बताया था, ठीक है। और Agriculture के क्षेत्र में अगर स्टोरेज का काम कर रहे हो आप, बात समझना, क्या स्टोरेज का काम कर रहे हो या कोई वस्तु आप खरीद रहे हो, ठीक है। चलिए और देखते हैं, Agriculture के क्षेत्र में अगर आप एक्सपोर्ट कर रहे हो, एक्सपोर्ट भी तो किया जाता है, तो एक्सपोर्ट ऐसे थोड़ो कर दोगे, यहां से अमेरिका डायरेक्ट भेज दोगे, बीच में किसी संस्था से आपको मिलना पड़ेगा, परमिशन लेना पड़ेगा, तब जाके कागज पत्र आपका बनेगा, उसके बाद आपका जो आइटम है वो दूसरे देश में जाएगा। तो कहने का मतलब एक्सपोर्ट के क्षेत्र में भी ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। और क्या, एक्सटेंशन हो गया आपका, एक्सटेंशन मतलब समझते हो ना, प्रसार।
प्रसार, प्रसार जानते हो, कोई चीज, कोई टेक्नोलॉजी आई, कोई वेराइटी आई तो उसका प्रसार किया जाता है किसानों के बीच में, तो वहां पे भी कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन काम करता है। तो आप एक्सटेंशन के क्षेत्र में हो गया, ठीक है। जैसे वीट एंड राइस होता है, उसकी खरीदारी भी होती है और उसको स्टोर भी किया जाता है और गांव-गांव में पहुंचाया जाता है कोटेदार के पास, और क्या करते हैं, गरीबों को उसको बांटते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो भाई जो आपकी राइस और वीट है, इसके भी इसके भी कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन है। तो कहने का मतलब आपको जो मेन आपका फील्ड है Agriculture का, रिसर्च हो गया, एजुकेशन हो गया, मार्केटिंग हो गया, कोऑपरेटिव मार्केटिंग हो गया, स्टोरेज हो गया, एक्सटेंशन हो गया और आपका एक्सपोर्ट हो गया, और राइस वीट का क्या हुए, खरीदारी हुई और उसको स्टोर करने की बात आई। इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। देखिए अभी एक चीज की और जरूरत पड़ती है, जैसे किसान क्या करता है, बैंक से लोन लेता है, लेता ही नहीं। अब लोन देने की सबसे बड़ी बॉडी कौन सी है, इसके बारे में भी बात, बात करेंगे। कहने का मतलब री लोन की बात होगी, ठीक है, या रीफाइनेंस की बात होगी। तो आपके Agriculture के क्षेत्र के ये मेन क्या है, क्षेत्र हैं, Agriculture के ये मेन फील्ड हैं। बात समझ गए कि नहीं? अगर बात आएगी Agriculture की मेन फील्ड कौन कौन सी है, तो आप कहोगे research, education, marketing, cooperative marketing, उसका स्टोरेज, उसका एक्सपोर्ट, ठीक है, उसका एक्सटेंशन, राइस और वीट के लिए मार्केटिंग करना या उसको स्टोर करना, और Agriculture के क्षेत्र में लोन देना किसानों को, यही मेन फील्ड है Agriculture में, ठीक है। अब इस फील्ड का कौन सा सबसे बड़ा या सबसे अपेक्स बॉडी है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इसको हैंडल करती है, इसको देख रेख करती है, अब उसी के बारे में हम बात करेंगे आपसे, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए एक एक करके देखते हैं। जैसे कि एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम सुने होंगे, ठीक है, क्या icar, icar, तो icar क्या करता है, icar ये करता है रिसर्च और एजुकेशन के क्षेत्र में, ठीक है। जो रिसर्च जितना होता है इंडिया में, जितनी रिसर्च होती है इंडिया में, जितना एजुकेशन है Agriculture से रिलेटेड, उसको कौन हैंडल करता है, icar. करते तो बहुत सारी संस्थाएं हैं, लेकिन जो सबसे बड़ी है उसकी बात हम यहां पे कर रहे हैं। Agriculture के क्षेत्र में, एजुकेशन और रिसर्च के क्षेत्र में सबसे अपेक्स बॉडी कौन सी है, icar. लोन की बात करेंगे या रीफाइनेंस की बात करेंगे, लोन देने की सबसे बड़ी बॉडी कौन सी है, नाबार्ड।
ठीक है, नाबार्ड। ये सब लिख, चीजें लिखते जाना, अभी आपको इसका फुल फॉर्म सब कुछ मिलेगा, ठीक है। उसके बाद हम डेली आपको एक एक वीडियो icar के ऊपर, नाबार्ड के ऊपर हम बना के आपको 20 मिनट 25 मिनट जो भी होगा हम देते रहेंगे, ठीक है। मैंने आपसे क्या कहा, एजुकेशन और रिसर्च के क्षेत्र की सबसे अपेक्स बॉडी कौन सी है? आपकी icar. रीफाइनेंस या लोन देने की सबसे बड़ी बॉडी कौन है? नाबार्ड। समझ गए होंगे आप इतना। चलिए आगे देखते हैं, मार्केटिंग की बात होगी। मार्केटिंग भी किया जाता है Agriculture सेक्टर में। अगर मार्केटिंग की बात करेंगे, उस एरिया में या उस क्षेत्र में सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कौन है? डीएमआई, ठीक है, डीएमआई। एक्सपोर्ट की बात करेंगे, किसकी? एक्सपोर्ट की अगर बात करेंगे तो एक्सपोर्ट की सबसे बड़ी बॉडी कौन सी होती है आपकी? अपेडा, अपेडा, ठीक है, अपेडा सबसे बड़ी बॉडी है क्या? एक्सपोर्ट की। अब बात करेंगे अगर एक्सटेंशन की, एक्सटेंशन आप समझते होंगे जो प्रसार किया जाता है, तो प्रसार के क्षेत्र की सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन कौन है? मैनेज, ठीक है, क्या है? मैनेज। मैनेज सबसे बड़ी बॉडी है किस क्षेत्र में? प्रसार के क्षेत्र में। इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। चलिए आगे देखते हैं। बात आती है कोऑपरेटिव मार्केटिंग। एक मार्केटिंग होती है, एक क्या होती है? कोऑपरेटिव मार्केटिंग। तो इस क्षेत्र में सबसे बड़ी बॉडी कौन सी है? कोऑपरेटिव मार्केटिंग। अपेडा हो गया क्या? एक्सपोर्ट का। एमडीआई क्या हो गया? मार्केटिंग। अब बात आएगी किसका? नाफेड का, ठीक है। नॉफेड, नाफेड किसकी बड़ी बॉडी है? जो कोऑपरेटिव मार्केटिंग होती है। और मार्केटिंग की सबसे बड़ी बॉडी कौन सी होती है? डीएमआई होती है, ठीक है। देखिए, और राइस एंड वीट की बात करेंगे, क्या? राइस एंड वीट की बात करेंगे, इसको स्टोर कौन करता है और इसको खरीदता कौन है? एफसीआई करता है। एफसीआई कौन करता है? एफसीआई, ठीक है। अरे ये हो गया। अब देखिए, अगर वीट एंड राइस के बाद की बात करेंगे, उसको कौन स्टोर करता है, मार्केट खरीदता है? सीडब्ल्यूसी, सीडब्ल्यूसी। इतना आप लिख लेना। रिसर्च और एजुकेशन की सबसे बड़ी बॉडी कौन? icar. फाइनेंस लोन देने की सबसे बड़ी बॉडी कौन? नाबार्ड। मार्केटिंग की सबसे बड़ी बॉडी कौन? डीएमआई।
एक्सपोर्ट की सबसे बड़ी बॉडी कौन होती है? अपेडा। बात समझे कि नहीं? और आपकी कोऑपरेटिव मार्केटिंग की सबसे बड़ी बॉडी कौन हो गई? नाफेड। राइस और वीट की खरीदारी उसको स्टोर कौन करता है? एफसीआई। स्टोरेज और खरीदारी की सबसे बड़ी बॉडी कौन हो गई? सीडब्ल्यूसी। इतना सारी चीजें आप समझ गए होंगे। मैनेज की अगर बात आएगी, जो एक्सटेंशन होता है, एक्सटेंशन प्रसार, तो मैनेज क्या करता है? प्रसार करता है। ठीक है, प्रसार की सबसे बड़ी बॉडी कौन सी है? आपकी मैनेज। इतना आप समझ गए होंगे। चलिए आगे देखते हैं। अब आपके दिमाग में आता होगा कि चलो हम मान गए कि कोई दिक्कत आई तो हम अपेडा से मिल लेंगे, मैनेज से मिल लेंगे, icar से मिल लेंगे, नाबार्ड से मिल लेंगे, सीडब्ल्यूसी से मिल लेंगे, तो हमारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। लेकिन जरा सोचो, अगर भाई icar को, ठीक है, icar या नाबार्ड, अपेडा, सीडब्ल्यूसी, एफसीआई को दिक्कत आएगी तो ये कहां जाएंगे? आपके दिमाग में बात आती होगी, तो इस पे थोड़ा सोचना है हमें, ठीक है, समझ गए कि नहीं? जैसे icar को अगर प्रॉब्लम आएगी तो किसके पास जाएगी? चलिए जरा समझो, मान लीजिए क्या स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हो गई, केबीके हो गया, हो गया कि नहीं? जैसे कोई icar का रिसर्च इंस्टीट्यूट हो, जैसे kanpur में ही क्या है iipr, बात समझे कि नहीं भाई? iipr को अगर दिक्कत होगी ये क्या करेगा? डायरेक्ट icar के पास चला जाएगा, चला जाएगा कि नहीं? अगर केबीके को कोई दिक्कत हुई तो ये स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में चला जाएगा। भाई जैसे सारे केबीके स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी से रिलेटेड होते हैं, बात समझना। अगर यहां पे इसकी प्रॉब्लम को नहीं सॉल्व हुआ या नहीं किया ये यूनिवर्सिटी, ये क्या करेगा? तुरंत अपना बैग लेगा, icar के पास पहुंच जाएगा। समझे कि नहीं मेरी बात? कहने का मतलब जितने इंस्टीट्यूट हैं ये भी क्या है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन अगर इनको कोई दिक्कत होती है तो कहां पहुंच जाते हैं? icar के पास पहुंच जाते हैं। केबीके को कोई प्रॉब्लम होती है तो स्टेट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के पास पहुंचते हैं, अगर वहां पे नहीं सॉल्व होता है तो icar के पास पहुंच जाते हैं। अब बात करेंगे अगर भाई यही icar को कोई दिक्कत आ जाए तो क्या होगा। यहां पे कुछ बात आपको समझनी पड़ेगी, बात समझे कि नहीं? अगर हम बात करेंगे किसका, अगर icar को दिक्कत होता है, icar को दिक्कत होता है, तो icar किसके पास जाएगा? ठीक है, देखिए DARE, डेयर बोलते हैं, ठीक है। तो डेयर जो होता है, डेयर जो होता है वो हमारे icar की प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। और जितने सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हैं, सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी कितने हैं? तीन हैं। सबसे पहला कहां खुला था आप जानते होंगे, मणिपुर इम्फाल में, दूसरा आपके एक राजेंद्र प्रसाद बिहार में है पूसा, एक हमारे यूपी में है झांसी में है। तो तीन सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी है। bhu किसमें मत इंक्लूड कर देना, वहां पे भी तो बीएससी Agriculture होता है। Agriculture यूनिवर्सिटी की बात हो रही है, ठीक है, bhu Agriculture यूनिवर्सिटी नहीं है। सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी कितने हैं? तीन। कौन कौन से? मणिपुर इम्फाल, झांसी यूपी और एक राजेंद्र प्रसाद वाला बिहार में है, ठीक है। तो ये तीन है क्या सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी। अगर सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी को कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको कौन मैनेज करता है? डेयर करता है। icar के पास कोई दिक्कत होती है तो इसको कौन मैनेज करता है? डेयर करता है। लेकिन अब कह दोगे कि सर जी अगर डेयर को कोई दिक्कत आ जाए तो क्या होगा? तो उसके लिए भी कोई डिपार्टमेंट बना है, अगर उसको दिक्कत होगी तो कौन करेगा? तो आप लिख सकते हैं, पहले डेयर का फुल फॉर्म लिख लीजिए, development of development of agricultural research and education. समझ गए ना, development of agricultural research and education इसका फुल फॉर्म होता है। ये क्या करता है? सेंट्रल Agriculture यूनिवर्सिटी icar के प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। अगर भाई इसको दिक्कत हुई तब कहां जाएगा? ये मिनिस्ट्री के पास चला जाएगा। लिख लीजिएगा, ministry of agricultural, ministry of ministry of agriculture and farmer welfare, ministry of agricultural या Agriculture फार्मर वेलफेयर, वेलफेयर। तो यहां पे जाएंगे। अगर डेयर को कोई प्रॉब्लम होएगी तो कहां जाएगा? Ministry of agriculture farmer and welfare में जाएगा। अगर इसको भी दिक्कत होगी ये कहां जाएगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में चला जाएगा। बात समझना कि नहीं? ऐसे एक कड़ी बनी है। icar को दिक्कत होगी डेयर के पास जाएगा, डेयर को दिक्कत होगी तो कहां पे जाएगा? Ministry of agriculture farmer welfare के पास जाएगा। अगर ministry of ministry of agriculture farmer welfare को दिक्कत होगी तो किसके पास जाएगा? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास जाएगा। अब यहां पे सोल्यूशन मिलना ही मिलना है। बात समझ गए कि नहीं? तो भैया ये सब चीजें आपके किससे रिलेटेड थे? आई सी ए आर से। अब हमारी बात आप समझ गए होंगे हम क्या बताना चाह रहे थे। ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। डेयर का फुल फॉर्म बहुत पूछा जाता है। डेयर का मतलब क्या होता है? Development of agriculture research and education. ठीक है, इतनी सारी चीजें आप समझ गए होंगे। तो मैंने आज आपको इतना बताने की कोशिश किया कि जो हमारे ऑर्गेनाइजेशन है, जो हमारे Agriculture के फील्ड हैं, उनके ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन की सबसे अपेक्स बॉडी कौन-कौन सी थी उसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि उसकी अपेक्स बॉडी कौन-कौन सी है। रिसर्च एजुकेशन की बात करेंगे तो icar है, लोन की बात करेंगे तो नाबार्ड है, ठीक है, मार्केटिंग की बात करेंगे तो डीएमआई है, कोऑपरेटिव मार्केटिंग की बात करेंगे तो नॉफेड है, एक्सपोर्ट की बात करेंगे तो अपेडा है, एक्सटेंशन की बात करेंगे तो मैनेज है। सीडब्ल्यूसी किससे रिलेटेड है? स्टोरेज एंड जो खरीदारी करते हैं। और एफसीआई किससे रिलेटेड है? वीट और राइस को स्टोर करता है, उसको खरीदता है। समझ गए होंगे इतनी सारी बात। तो एक एक करके हम आपको बता दिए। अब आपको आगे डेली नाबार्ड के ऊपर, icar के ऊपर, नॉफेड के ऊपर, मैनेज के ऊपर एक एक लेक्चर हम 15-20 मिनट को आपको बन देते रहेंगे। इतनी सारी चीजें आपको समझ में आ गई होगी। देखिए जैसे इसी से रिलेटेड कुछ और बात कर लेते हैं। जैसे डीम्ड यूनिवर्सिटी की बात करोगे, किसकी? डीम्ड यूनिवर्सिटी। मैंने जैसे बात किया सेंट्रल यूनिवर्सिटी कितनी है तो आप कह दिए 3। वैसे डीम्ड यूनिवर्सिटी की बात करेंगे तो डीम्ड यूनिवर्सिटी कितनी है? 4 है। ठीक है, तो डीम्ड यूनिवर्सिटी कितनी है? 4 है। देखिए 2 और प्रोसेस में है, हो सकता है जल्दी से जल्दी 6 हो जाए, लेकिन अभी तक क्या है? 4 है। लेकिन 2 के लिए कागज पत्र बन गए हैं, लेकिन अभी काम स्टार्ट नहीं हुआ है। ठीक है, तो 4 हैं, बाकी 6 होने वाले हैं। अब कहोगे कौन कौन से हैं? आपका पहला हो जाता है क्या? iari। ठीक है, iari कहां पे लोकेटेड है? न्यू दिल्ली, पूसा, आप जानते हो, indian agriculture रिसर्च इंस्टीट्यूट। ठीक है, दूसरा क्या है? NDRI, ठीक है, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात ये कर रहा है, ये कहां पे है? करनाल में है। दूसरा क्या है? IVRI, ठीक है, क्या? IVRI, ठीक है, इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करेंगे, ठीक है, ये कहां पे? इज्जत नगर बरेली में है। और एक और आपका है, उसका क्या नाम है? CIFE, central institute fisheries education, ये कहां पे है आपका? मुंबई में है। तो यही आपके 4 क्या हैं? डीम्ड यूनिवर्सिटी। पहला क्या? IARI, NDRI, IVRI, CIFE, central institute of fisheries education, ठीक है, और Indian agriculture research institute, national dairy research institute, Indian veterinary research institute, central institute of fisheries education, कहां पे? मुंबई में। ये आपके 4 डीम्ड यूनिवर्सिटी हैं। इतना आप समझ गए होंगे और मैं आशा करूंगा कि आपको सारी बात समझ में आई होगी। अगर आपको कोई दिक्कत हो तो कमेंट के माध्यम से आप जरूर बताइएगा, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलूंगा आपको नेक्स्ट लेक्चर के साथ। जाने से पहले कुछ बातें और कर लेते हैं। आप भैया चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिए और कमेंट जरूर किया करो। अगर ना अच्छा लगे वीडियो तो भी करो कि सर जी मजा नहीं आ रहा।
भाई अगर आप करोगे ना तो उससे भी हमें कुछ सीख मिलेगी, क्योंकि देखिए कमेंट का मतलब एक ही चीज नहीं, मेरे लिए आप अच्छा कमेंट करो, जो आपको फील हो रहा वो करिए। भाई अगर आपको बुरा लग रहा है तो बुरा कमेंट करिए। अरे भाई ऐसा भी ना कर दो कि हमें पढ़ने में भी ना अच्छा लगे, लेकिन हाँ बुरा करोगे तो हो सकता मैं और कुछ सुधार करूंगा, नहीं तो आपको अपना नंबर तो दिए हैं, फिर आप लिख सकते हो seven double zero seven zero five one zero nine eight, ये हमारा नंबर है, ठीक है, इससे आप संपर्क कर सकते हैं। तो सारी चीजें हम एक एक करके करते हैं। देखिए एक और आपको सारा फुल फॉर्म मैंने आपको दे दिया है, ICAR, Indian Council of Agriculture Research, NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development, DMI क्या होता है, Directorate of Marketing and Inspection, NAFED का देख लीजिए क्या होता है, National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India. MANAGE का फुल फॉर्म क्या होता है, National Institute of Agricultural Extension Management. APEDA का फुल फॉर्म क्या होता है, Agricultural and Processed Food Product Export Development Authority. FCI, Food Corporation of India. CWC का क्या होता है, सेंट्रल वेयर हाउसिंग कोऑपरेशन। तो भैया ये हैं, इसको आप लिख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, बहुत कंफ्यूजन होता है और क्वेश्चन जरूर आना आना है। अब मैं आपको एक एक ऑर्गेनाइजेशन आपको डेली पढ़ाऊंगा, icar का, नाबार्ड का, डीएमआई का। अभी इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, इनका हेडक्वार्टर कहाँ है, कब ये एस्टेब्लिश्ड हुए थे, इनका काम क्या है, किस क्षेत्र में काम करते हैं, तो एक एक करके हम बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूं आपको नेक्स्ट लेक्चर के साथ नेक्स्ट दिन। जय हिंद, जय भारत।